Hello dear students, welcome back to my channel Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग use of had को सीखने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखिए। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि हैड क्या होता है। तो देखिए, Have या Has का पास्ट रूप had होता है। ये जो had है वो क्या है? तो Have और Has का पास्ट रूप है। Had से भी भूतकाल में कर्ता के स्वामित्व या अधिकार या संबंध के भाव प्रकट किया जाता है। कल का वीडियो में हम लोग देखे थे use of Have और Has. अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जरूर देखें। Have और Has का प्रयोग होता है प्रेजेंट टेंस में और उसका मतलब भी होता है रखना। Has का मतलब भी रखना होता है, लेकिन प्रेजेंट टेंस में इसका प्रयोग होता है। जैसे कि मेरे पास एक गाय है या तो मैं एक गाय रखता हूँ, मतलब कि प्रेजेंट टेंस में वर्तमान काल में मेरे पास एक गाय है। लेकिन had का प्रयोग कब होगा? तो had का प्रयोग होगा भूतकाल में। जैसे कि मेरे पास एक गाय थी या मुझे एक गाय थी, यानी कि थी और था वर्ड आया। थी और था जो है वो भूतकाल को यहाँ पर प्रदर्शित कर रहा है, यानी कि ये past tense की बात थी। तो चलिए इसको हम लोग समझते हैं एग्जाम्पल के द्वारा। चलिए यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल्स को लिए हैं। पहला एग्जाम्पल है मुझे एक गाय थी, यानी कि ये past tense की बात की जा रही है कि मेरे पास एक गाय थी या तो मुझे एक गाय थी। यहाँ पर ये जो दोनों सेंटेंस है उसका जो ट्रांसलेट बनेगा वो एक ही बनेगा। देखिए, मुझे या मेरे, इसका इंग्लिश हो जाएगा आई और आई के साथ प्रयोग होगा had का, तो ये हो जाएगा I had य का, यानी कि past tense की बात की जा रही है कि मेरे पास एक गाय थी या तो मुझे एक गाय थी, तो इसका ट्रांसलेट हो जाएगा I had या काउ। यहाँ पर हम बहुत सारा एग्जाम्पल्स को लिए हैं जिसमें से सभी में था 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 आएगा, किसी में था आएगा, किसी में थी आएगा, किसी में थे आएगा, सभी में हम लोग had का प्रयोग करेंगे, चाहे सब्जेक्ट कुछ भी रहे। देखिए आगे है राम को समस्याएं थी, तो राम का इंग्लिश हो जाएगा राम और इसमें had का प्रयोग करेंगे तो राम had समस्याएं का हो जाएगा प्रॉब्लम्स, तो ये हो गया P R O B L E M S, Ram had problems. Next sentence है मेरे पास एक हाथी था, मेरे, इसका इंग्लिश होगा आई, इसके साथ प्रयोग करेंगे had का, तो ये हो गया I had एक हाथी, यानी कि एन एलिफेंट।
यहाँ पर देखिए एन का प्रयोग हुआ, आर्टिकल यहाँ पर एन का प्रयोग हुआ क्योंकि यहाँ पर ई वर्ड से स्टार्ट होने वाला पहला लेटर जो है वो क्या है, वोवेल है। तो ये हो गया I had an elephant. Next है उसके पास दो घोड़े थे, उसके का इंग्लिश होगा ही, और यहाँ पर सभी सेंटेंस में had का प्रयोग करेंगे। ही had क्या है था, तो दो घोड़े थे, तो यहाँ हो जाएगा he had two horses. Next है तुम्हारे पास दो घोड़े थे, तुम्हारे पास, तो ये हो गया तुम्हारे का इंग्लिश हो गया यू, और यू के साथ भी हम लोग प्रयोग करेंगे had का, तो you had two horses. Next है सीता के पास कलमें थी, सीता, सीता के साथ भी had का प्रयोग करेंगे। सीता had क्या थी, तो कलमें थी, तो सीता had पेन्स, कलम नहीं थी कलमें थी, यानी कि कलमें जो है यहाँ पर प्लूरल में आ जाएगा, तो इसका इंग्लिश होगा पेन्स। नेक्स्ट है मेरे पास एक बिल्ली थी, तो मेरे का इंग्लिश हो जाएगा आई, और इसके साथ प्रयोग करेंगे had का, I had a cat. Next sentence है मेरे भाई के पास एक साइकिल थी, मेरे भाई के पास एक साइकिल थी, इसका ट्रांसलेट क्या बनेगा, इसका comment करके आप लोग आंसर बताइए। तो स्टूडेंट्स आई होप कि आपको use of had ka prayog अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को like करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी Subscribe करें। धन्यवाद।